आजकल फिशिंग अटैक बहुत आम हो चुके हैं। फिशिंग अटैक यानी ईमेल के जरिए की गई धोखाधड़ी। कई बार बेहद समझदार लोग भी फिशिंग अटैक से नहीं बच पाते हैं। फिशिंग अटैक के जरिए लोगों को फेक ऑफर लेटर भेजकर नौकरी का झांसा दिया जाता है। ये ऑफर लेटर दिखने में इतने प्रभावशाली होते हैं कि लोग इन्हें असली समझकर नौकरी मिलने की खुशी मनाने लगते हैं। हालांकि अगर थोड़ी सी सावधानी बरती जाए तो असली और नकली ऑफर लेटर में फ़र्क किया जा सकता है। तो आज के इस video में हम इसी विषय पर चर्चा करेंगे। लेकिन video शुरू करने से पहले मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप सच्चे भारतीय हैं तो video को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए video शुरू करते हैं। इंटरनेट पर नौकरी की खोज में वृद्धि के साथ ही इससे संबंधित घोटालों में भी वृद्धि हुई है। इस बढ़ती समस्या को देखते हुए केंद्रीय गृह मंत्रालय ने नौकरी चाहने वालों को ट्वीट के जरिए कुछ टिप्स दिए हैं, जिससे वे यह पता लगा सकते हैं कि उन्हें दिया गया जॉब ऑफर लेटर असली है या नकली। तो आइए अब विस्तार से समझते हैं कि किस तरह से असली और नकली जॉब ऑफर लेटर की पहचान की जाए। नंबर वन, आवेदन के तुरंत बाद जॉब ऑफर लेटर मिलने पर हो जाएं सतर्क। अगर आपने किसी नौकरी के लिए आवेदन किया है और आपको उस संबंध में निर्धारित समय से पहले ही कोई जॉब ऑफर लेटर आ जाए तो यह एक नकली जॉब ऑफर लेटर हो सकता है। इस स्थिति में आपको कोशिश करनी चाहिए कि आप जॉब ऑफर लेटर को अच्छी तरह से पढ़ लें और उसमें यह देखें कि कंपनी का नाम सही है या नहीं। इस जॉब ऑफर लेटर का मिलान आपको कंपनी की वेबसाइट से भी कर लेना चाहिए। नंबर टू, नौकरी के लिए मांगी गई योग्यता पर ध्यान दें। लोगों को गुमराह करने के लिए कई बार फर्जी कंपनियां ऐसी योग्यता मांग लेती हैं जो वास्तव में काम नहीं आती। इसीलिए किसी भी कंपनी में आवेदन करने से पहले आप यह जरूर देख लें कि कंपनी किस सेक्टर की है। इसी तरह आप यह भी देख लें कि आप किस पद के लिए आवेदन कर रहे हैं और उसके लिए कंपनी द्वारा मांगी गई योग्यता जरूरी है या नहीं। Number three, job offer letter की भाषा को बारीकी से पढ़ें। कोई भी जॉब ऑफर लेटर मिलने के बाद आपको उसकी भाषा पर जरूर ध्यान देना चाहिए। फर्जी कंपनियों द्वारा भेजे जाने वाले पत्रों में कई बार ऐसी भाषा का इस्तेमाल किया जाता है जिसका कोई सिर पैर नहीं होता, यानी आपको साफ-साफ पता चल जाएगा कि कंपनी असल में असली है या नकली। फर्जी ऑफर लेटर की लिखावट में आपको व्याकरण और स्पेलिंग की कई गलतियां देखने को मिल जाएंगी, इसीलिए आपको जॉब ऑफर लेटर की भाषा को बारीकी से पढ़ लेना चाहिए। नंबर फोर, अपनी गोपनीय जानकारी कंपनी के साथ कभी भी शेयर ना करें। नौकरी के लिए इंटरव्यू में अगर आपसे कोई निजी जानकारी मांगी जा रही है तो इसके लिए आपको सतर्क हो जाना चाहिए। इस दौरान आपको यह समझ लेना चाहिए कि अगर कोई कंपनी आपकी निजी जानकारी मांग रही है तो इस जानकारी का कंपनी को क्या फ़ायदा होगा। इसलिए अगर कोई आपसे आपकी गोपनीय जानकारी मांगता है तो आपको उसे बिल्कुल भी शेयर नहीं करनी है। नंबर फाइव, नौकरी के बदले मांगे जा सकते हैं पैसे। हो सकता है कि जॉब ऑफर लेटर देते समय आपसे कुछ पैसे भी मांगे जाएं, या फिर हो सकता है कि यह कंपनी कोई फर्जी कंपनी हो और यह कंपनी सिर्फ अपने पैसे बनाने का काम कर रही हो। कोई भी कंपनी नौकरी देते समय आपसे पैसे नहीं मांग सकती है, इसलिए आपको किसी भी भ्रम में पड़े बिना उस नौकरी के लिए सीधे मना कर देना चाहिए, क्योंकि यह सरकार के नियमों के खिलाफ है। तो दोस्तों ये थे कुछ ऐसे तरीके जिन्हें अपनाकर आप असली और नकली जॉब ऑफर लेटर की पहचान कर सकते हैं। तो दोस्तों ये जानकारी आपको कैसी लगी नीचे comment करके हमें जरूर बताना, और ऐसे ही इंटरेस्टिंग video के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो मैं मिलता हूं आपसे अगले video में, तब तक के लिए सतर्क रहें, सावधान रहें और सुरक्षित रहें। जय हिंद, जय भारत।